सूरिया पर कीवी दिगज का बयान सूरिया अभी T20 में बेस्ट नहीं दिगज ने बताया इसका बड़ा कारण न्यूजिलन के खिलाब सूरिकुमार यादों ने 111 रनों की नाबाद पारी ने T20 पर रूप में शीर्स बल्लेबास के रूप में उनके रुथबे को और बढ़ाया है लेकिन कीवी टीम के नुभवी तीजगी इनबास टीम साउधी ने कहा खेल के सबसे चोटे अंतराष्टी प्रारूप में भारत का सर्वसरेष्ट बल्लेबास बनने के लिए उन्हें खुद को लगातार साबित करते रहना होगा सूरिया ने 15 गेंदों पर नाबाद 111 रनों की तूफानी पारी खेली जिससे भारत ने दूसरे टीटोंटी अंतराष्टी में 6 विगेट पर 191 रन बनाने के बाद न्यूजिलन को 65 रनों से शिकस थी साउधी से मैच के बाद प्रेस कॉनफरेंस में जब पूछा गया क्या इस मैच में नोने भारत की सरोशेष्ट टीटोंटी बल्लेबाज को गेंद बाजी की तो उनने का भारत के पास कई महान टीटोंटी आई खिलाडी रहे हैं सोरियक के लिए बीते 12 महीने शांदार रहे हैं और यह लगातार दमदार पारी खेलने में सफल रहे हैं टीटोंटी अंतराष्टिय में 106 मैचों में 132 विगेट लेने वाले इस गेंद बाज ने कहा भारत में नाकेवल टीटोंटी प्रारूप में बलकि तीनों प्रारूपों में ही कई अदभूत क्रिकेटर दिये हैं आपके पास इतने सारे खेलाडी हैं जो लंबे समय तक खेले हैं और उन्होंने इस दौरान बहुत कुछ हासिल किया है तीसरे नंबर पर बलेबाजी करने के लिए भीजेगे 32 साल के सुरुकुमार के सामने न्यूजरन के गेंद बाज बेबस नजर आये उन्होंने इस दौरान कई बहतरीन शॉट्स लगाए सुरुकुमार ने अपनी पारी के 18 गेंदों पर 64 रन बटोरे मैच में हैट्रिक पूरा करने वाले साओधी ने कहा वैसे खेलाडी हैं जो एक गेंद पर कई तरीकी के शॉट्स लगा सकते हैं वाईपियल अंदरास्टी क्रिकेट में पिछले 12 महिने से शानदार लेम है और उन्होंने आज कमाल की पारी खेली मैच में 34 रन देकर तीन विगेट लेने वाले साओधी ने आखरी ओवर में लगातार तीन गेंदोर पर हार्दिक पांडिया दीपक खुड़ा और वाशिटन सुन्दर काउट कर सूर कुमार के इस ओवर में स्ट्राइक पर आने का मौका नहीं दिया इस पर 33 साल के इस गेंद बाज ने कहा मैं थोड़ा भागी शाली था कि आकरी ओवर में गेंद बाजी करने का मौका बिला कई बार आप अच्छी गेंद बाजी करने के बाद भी फिकेट नहीं चटका सकते लेकिन आज इस्तिती दूसरी थी और यही खेल का हिस्सा है बता दें पहला T20 मैच बारिशे कारण रद हो गया था दूसरे T20 में शांदार जीत के बाद टीम इंडया ने एक शोनी की वठात बना दी है आपको बता दें T20 इस सीरीज के बाद टीम इंडया को तीन मैचों के बंडे सीरीज भी खेलनी है